So hey guys, this is Himanshu Shinde, welcome back to another video. तो यार आज की वीडियो में हम बात करने वाले हैं wipro NLTH की, जो आज हुआ था, यानी कि 31 january 2021 को साढ़े नौ बजे, ठीक है। तो आज का पेपर कैसा था यार, इजी था, टफ था, ठीक है, तो वो इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। और यदि आप चैनल पर नए हो तो यार चैनल को सब्सक्राइब कर दो, बेल आइकन को भी प्रेस कर दो, ताकि जब मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो यार ये वीडियो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाली है उन बच्चों के लिए जो अभी जिन्होंने wipro का पेपर नहीं दिया है, जो आगे देने वाले हैं, क्योंकि उनको एक थोड़ा सा एक बेस आइडिया मिल जाएगा कि हमारा जो पेपर है वो किस तरीके से आएगा। तो बात करते हैं यार आज के पेपर की। तो आपका जो पेपर था वो फाइव सेक्शंस में डिवाइड था। इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन फर्स्ट सेक्शन था आपका, then logical ability, quantitative ability, automata fix और ऐसे, ठीक है। तो इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन जो था यार उसमें आपको 18 QUESTIONS थे और 18 मिनट्स के अंदर कंप्लीट करने थे। लॉजिकल एबिलिटी में आपके 14 QUESTIONS थे और 14 मिनट के अंदर कंप्लीट करने थे। क्वांटिटेटिव एबिलिटी में 16 question, 16 minutes. Then automata fix में आपके दो QUESTIONS थे जो आपको 60 मिनट के अंदर करने थे, और then ऐसे था आपका जो जिसमें सिर्फ एक ही क्वेश्चन था। तो अब बात करते हैं यार इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन की। तो इस सेक्शन में आपके QUESTIONS कैसे थे? तो इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन में क्या था यार कि आपके आ, कुछ आपके ग्रामर के QUESTIONS थे और then passage था आखिरी में। तो जो ग्रामर के क्वेश्चन थे यार वो तो बहुत ही ईजी लेवल के थे। यदि आपको थोड़ी बहुत इंग्लिश ग्रामर है आती है तो आप वैसे ही उसको निकाल दोगे, नहीं भी आती तो आप थोड़ा सा पढ़ लेना। यदि आपका पेपर अब बाद में होने वाला है तो आप थोड़ी बहुत पढ़ लेना, ठीक है, ग्रामर, तो आप उसको वो निकाल दोगे। पैसेज की बात करें तो पैसेज थोड़ा मीडियम लेवल का था, ठीक है, उसमें थोड़ा सा टाइम लग रहा था पढ़ने में, तो वो भी इतना कुछ हार्ड, यदि बात करें हम कि बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल का था तो ऐसा नहीं था, वो मीडियम लेवल का था। तो इंग्लिश कॉम्प्रहेंशन ज़्यादा कोई इतना टफ नहीं था ओवरऑल बात करें तो। लॉजिकल एबिलिटी की बात करें यहाँ पे तो, तो लॉजिकल एबिलिटी में क्या था यार, आपके जो डायरेक्शन के क्वेश्चन होते हैं, नंबर सीरीज़ होती है, उस तरीके के QUESTIONS थे, जो कि पूरा का पूरा जो सेक्शन था वो सिंपल था। नंबर सीरीज़ में थोड़ा सा आपको टाइम लग सकता है निकालने में, उसका लॉजिक पता करने में कि आपका क्या नंबर आएगा नेक्स्ट, तो उसमें थोड़ा सा टाइम लगेगा, बट वो भी ज़्यादा कोई इतना खास नहीं था, ज़्यादा टफ नहीं था वो भी, ठीक है। क्वांटिटेटिव एबिलिटी जो थी आपकी, उसमें आपके जैसे वर्क वाले क्वेश्चन होते हैं उस तरीके के QUESTIONS थे, वो थोड़ा मीडियम लेवल का था, ठीक है। बट जो बहुत ज़्यादा हार्ड लेवल का होता है ना, वैसे पूरा पेपर ऐसा हार्ड लेवल का नहीं था, पूरा पेपर ईजी ही लेवल का था, ठीक है। तो यदि आपने पेपर के लिए थोड़ी सी तैयारी करी होगी ना तो आप पेपर निकाल दोगे उसका, ठीक है, क्योंकि पेपर इतना ज़्यादा हार्ड लेवल का नहीं था। ऑटोमेटिक फिक्स की बात करें तो यार उसमें आपके दो QUESTIONS थे जो कि आपको 60 मिनट के अंदर कंप्लीट करने थे। और ऑटोमेटिक फिक्स यार यहाँ पे बहुत ही ईजी लेवल का था, क्योंकि बहुत से ऐसे बच्चे हैं जिन्होंने 15-20 मिनट के अंदर भी कोडिंग के QUESTIONS कर दिए थे।
जिनको कोडिंग ज़्यादा अच्छे से नहीं आती, जो मीडियम लेवल के हैं कोडिंग वाले भी, वो भी 15-20 मिनट के अंदर यार उसको कर देंगे, क्योंकि जो कोडिंग थी वो इतनी ज़्यादा टफ नहीं आई थी। यदि आपको थोड़ी बहुत कोडिंग आती होगी तो आप उसको निकाल दोगे कोडिंग को, ठीक है। आ, तो इसमें क्वेश्चन किस तरीके के आए थे? क्वेश्चन यार पहला जो क्वेश्चन था वो आपका स्ट्रिंग का क्वेश्चन था कि जिसमें आपको नंबर ऑफ़ डिजिट्स बतानी थी, ठीक है। सेकंड क्वेश्चन जो था इसमें आपका ये था कि जो आपका नेक्स्ट नंबर होगा वो आपके प्रीवियस नंबर से छोटा है कि नहीं है, मतलब कितने नंबर्स आपके प्रीवियस नंबर से छोटे हैं, ये आपको उसमें काउंट करके बताना था। तो ये क्वेश्चन, दो क्वेश्चंस थे जो कि आप निकाल दोगे क्योंकि वो इतने हार्ड लेवल के नहीं थे। ऐसे की बात करें तो यार ऐसे जो था आपका एक ही क्वेश्चन था उसमें, ठीक है, और 400 वर्ड्स की उसमें लिमिट थी, यानी कि 400 वर्ड्स से ज़्यादा नहीं लिखना आपको, ठीक है, उससे कम लिख सकते हो बट उससे ज़्यादा नहीं लिखना था। तो ये आपके सारे सेक्शन होगा इसमें। और यदि ओवरऑल पेपर की बात करें यार तो ओवरऑल पेपर आपका बहुत ही ईजी था। यदि आपका अब पेपर होने वाला है, मतलब 31 january के बाद में यदि आपका कोई भी पेपर है wipro का ही आपका शेड्यूल में, तो आप उसके लिए थोड़ी सी प्रैक्टिस करो, आप थोड़ा सा अपना कोडिंग का बेसिक और इंटरमीडिएट लेवल तक कर लो अपनी कोडिंग, और एप्टीट्यूड अपना अच्छा सा कर लो, क्योंकि इसके क्वेश्चन जो थे वो थोड़े से मीडियम लेवल तक के थे बस। बट यदि आपने थोड़ी सी भी प्रैक्टिस करी है तो आप इस पेपर को निकाल दोगे, क्योंकि पेपर इतना ज़्यादा हार्ड लेवल का नहीं था, ठीक है। तो वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करो, अपने दोस्तों से शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना। और साथ ही साथ में बेल आइकन को भी प्रेस कर देना ताकि जब मैं नई वीडियो अपलोड करूँ तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो इस वीडियो में सिर्फ इतने रखते हैं यार। Bye bye, have a good day.